आज हम बनाने वाले हैं मूंग दाल के टेस्टी pakore की recipe. कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ इसको मैंने बनाया है। बाहर से एकदम क्रिस्पी रहते हैं और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो आइए ऐसे मूंग दाल pakore की recipe हम शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने तीन से चार घंटे भीगी हुई मूंग दाल लिया है। ये येलो वाली जो मूंग दाल होती है वो मैं ले रही हूँ। इसका बिल्कुल पानी मैंने निकाल लिया, इसलिए एक छलनी में करके रख दिया ताकि सारा पानी इसका निकल जाए। ये फूल के तैयार हो जाती है एकदम भीगने के बाद और हल्की सॉफ्ट भी हो जाती है। अब इस मूंग दाल में से मैं दो स्पून मूंग दाल एक बाउल में साइड से रख दूंगी और बाकी बची मूंग दाल को मुझे पीसना होता है। तो एक कोई भी मिक्सी का जार लेती हूँ, उसमें मैं दो बार मैं करके पीस सकती हूँ। आप चाहें अगर एक बार में नहीं आ रहे तो। हमें ये मूंग दाल बिल्कुल बिना पानी के पीसनी होती है, तो इसमें हम बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे और हल्की सी हम दरदरी पीस के इसको तैयार करेंगे। तो इस तरीके से मेरी ये मूंग दाल जो है वो बिल्कुल बनके तैयार हो गई है। दरदरी इसलिए पीसी है क्योंकि जब ये खाते हैं हम इसके pakore, जो इसमें हल्की हल्की दरदरापन आता है मूंग दाल का, बहुत टेस्टी लगता है। अब इसे अच्छी तरीके से मुझे फेंटना होता है। लगभग चार से पाँच मिनट मैं इसे फेंटती हूँ। ये एकदम फूल के तैयार हो जाती है। इसका हल्का हल्का कलर भी चेंज हो जाता है। इसके बाद आपको बेकिंग सोडा या कोई भी तरह का इनो वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो देखिए हमारा इस तरीके से फूल भी गई है दाल, कलर भी चेंज हो गया है और हमारी चार से पाँच मिनट हो गए हैं। इससे बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है ऐसे करने से। अब इसमें हम मसाले डालेंगे जैसे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा और ये धनिया पाउडर। इसके साथ साथ मैंने चाट मसाला भी इसमें डाल दिया है। अब मैं इसमें एक पिंच हींग डालूंगी, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। ये मैंने बारीक कट की हुई अदरक ली है, वो डाल दी है, ये आपकी ऑप्शनल रहती है। बारीक कट की हुई हरी मिर्च डाल देती हूँ। ये जो मैंने दो स्पून मूंग दाल अलग निकाली थी वो इसमें डाल देती हूँ। इससे क्या होता है, जब हम pakore बनाकर खाते हैं जो तो छोटे छोटे दाने आते हैं वो बहुत टेस्टी लगते हैं और टेस्ट इसका दुगना करते हैं। ये हमारी एक ट्रिक है। इसमें मैंने कट की हुई प्याज डाल दी और ये कट किए हुए पालक लिया है। पालक से बहुत क्रिस्पीनेस आती है, क्रिस्पीनेस के साथ साथ एकदम फ्लेवर यूनिक आता है। अगर आप पालक वगैरह नहीं खाते लेकिन pakore के तौर पे खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेंगे। ये मैंने चावल का आटा लिया है, दो स्पून चावल का आटा डालती हूँ। इससे pakore क्रिस्पी बनते हैं, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे मैंने ये दो स्पून चावल का आटा इसमें डाल दिया है। साथ ही साथ हल्का सा काला नमक डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए और नमक डाल देती हूँ स्वाद के अनुसार। अब इन सब चीज़ों को खूब अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। ध्यान रखिए हमें इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, तो हम इसमें भी पानी नहीं डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। पालक आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से थोड़ा कर सकते हैं। ये मिक्स होने के बाद आप इसको एक बार चेक कर लीजिए कि हमारे pakore बनने के लिए तैयार है कि नहीं। तो आप थोड़ा सा पार्ट लीजिए और इसे बनाकर देखिए। अगर आपको लग रहा है बनकर तैयार है तो फिर हम डीप फ्राई करेंगे। और देखिए बिल्कुल एकजुट होके आ रहे हैं, pakore बनने के लिए बिल्कुल रेडी है जैसे आप देख सकते हैं। तो अब इनको हम डीप फ्राई करना शुरू कर सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई में हमने यहाँ पे ऑयल को पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। ऑयल गर्म हो जाए उसके बाद ये pakore जो है एक एक करके इसमें हम डाल देते हैं। सारे पकौड़े इसी तरीके से जितने भी एक बार में कढ़ाई में आ जाए हम पकौड़े इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, recipe अगर अभी तक आपने Like नहीं की है तो प्लीज़ Like बटन प्रेस कर दीजिए। और पकौड़े डालने के बाद आप तुरंत ही इसमें पलटा या झंझरी मत लगाइए। जब ये पकौड़े हल्के से अपने आप ही सिकने आएंगे, फूलेंगे तो ये ऊपर आ जाएंगे उठ के। उसके बाद ही आप इसमें पलटा लगाइए और इसको पल, पलटिए। कोई भी स्पून, झंझरी, जो भी जिससे भी आप इन्हें डीप फ्राई करते हैं वो आप तभी लगाएँ जब ये अपने आप ही ऊपर उठ के आएँ, क्योंकि पहले ही लगा देंगे तो आपके टूट सकते हैं पकौड़े। अब देखिए इसे हम थोड़ा सा मीडियम फ्लेम, हल्की हाई फ्लेम, कभी लो फ्लेम करके डीप फ्राई करते हैं ताकि एकदम क्रिस्पी पकौड़े बनके तैयार हों। गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें हमें डीप फ्राई करना होता है। अब देखिए कितना अच्छा कलर आ गया, हमारे पकौड़े जो हैं बिल्कुल डीप फ्राई हो चुके हैं, परफेक्टली सिक चुके हैं। तो अब इनको हम बिल्कुल इसका ऑयल निकालते हुए एक प्लेट में निकाल लेंगे। नैपकिन के ऊपर निकाल लेते हैं ताकि नैपकिन भी थोड़ा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेगा, तो आपको खाने में बिल्कुल भी ऑयल नहीं लगेगा। इसी तरीके से हम बाकी बचे पकौड़े भी अपने डीप फ्राई कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी पकौड़े हैं, आप चाहे स्पून से भी डाल सकते हैं, हमारे हाथ से डाले हैं ये पकौड़े, ये आपके ऑप्शनल रहते हैं। हमने यहाँ पे सारे पकौड़े डीप फ्राई कर लिए हैं, इनको हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसके बाद इसको हम सर्व करते हैं। और मैं आपको दिखा देती हूँ ये कितने क्रिस्पी पकौड़े बनकर तैयार हुए हैं। इसकी क्रिस्पीनेस आप देख ही सकते हैं, हमने स्टार्टिंग में भी दिखा दी थी, बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट। इसको मानसून के सीज़न में खाइए, बहुत अच्छे लगेंगे, या ठंड के सीज़न में खाइए, गर्मा गर्म चाय के साथ खाइए, गर्मियों में खाइए, कभी भी खाइए, कभी भी बना सकते हैं आप। गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करें, सॉस चटनी के साथ कर, सर्व करें। तो कैसी थी मेरी ये recipe, उम्मीद है पसंद आई होगी। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मैं आप सभी से अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। Bye bye.